नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दोस्तों, धनतेरस के दिन कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिन्हें खरीदने से यकीन मानिए जीवन में खुशियाँ लौट आती है। वैसे तो माता लक्ष्मी को बहुत सारी चीज़ें पसंद है, लेकिन धनतेरस के दिन क्या खरीदना चाहिए? जैसे कि धन में जिससे आपके तेरह गुना ज़्यादा बरकत हो। तो इस दिन वैसे तो बर्तन खरीदना बहुत शुभ माना जाता है, लोग सोने चांदी भी खरीदते हैं, अभी तो वो बहुत महंगा है, इसलिए आप बर्तन खरीदें, लेकिन याद रखें लोहे का कोई भी वस्तु मत खरीदिएगा इस दिन। दूसरी बात, काले रंग की वस्तु मत खरीदिएगा, इस चीज़ का ध्यान रखिए। और किसी दूसरे के लिए आप गणेश जी लक्ष्मी जी की मूर्ति भी मत खरीदिएगा। अगर उसने पैसा दिया है तभी आप खरीदें, वरना अपने पैसे से खरीद कर किसी को ना दें, वरना लक्ष्मी किसी और के घर चली जाएगी। तो चलिए हम आपको बता दें, माता लक्ष्मी को कौड़ी, श्रीयंत्र, धनिया, ये तीन चीज़ ऐसी है जो बहुत प्रिय है। आप कुछ खरीदें या ना खरीदें, लेकिन धनिया ज़रूर खरीदिए, कौड़ियाँ भी लाइए। वैसे तो गोमती चक्र और कौड़ी, हल्दी की गांठ, ये सभी चीज़ें और सरसों के दाने, पीली सरसों के दाने अगर आप इस दिन खरीद कर अपने घर में, अपनी तिजोरी में रखते हैं, पूजा वूजा करके, यकीन मानिए जीवन में कभी धन की कमी नहीं होती। लेकिन याद रखें, धनिया ज़रूर खरीदें, ये बहुत कीमती चीज़ है। और कौड़ी, कौड़ी तो माँ लक्ष्मी के चरणों में दीपावली के दिन अर्पित कीजिएगा। और धनिया भी, धनिया खरीद आप अर्पित करने के बाद क्या करेंगे, सारी धनिया दूसरे दिन समेट लें और ले जाकर अपने घर के आंगन में, मिट्टी में, गमले में, जहाँ भी है मिट्टी वहाँ बो दें। जैसे ही वो गाछ निकल आएगा ना धनिया का, समझ लें आपके बुरे दिन खत्म। फिर आप आराम से धनिया के पत्ते तोड़ के खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप चाहें तो ऐसे भी थोड़े से बीज खरीद के धनिया के दीपावली के दिन जरूर लगाइएगा, धन का नुकसान नहीं होता है, बरकत बनी रहती है। झाड़ू, झाड़ू जरूर लाइएगा धनतेरस के दिन, लेकिन सरसों का तेल मत खरीदिएगा, धनतेरस के दिन नहीं खरीदना चाहिए। झाड़ू दरिद्रता को भगाता है और घर की सफाई भी करता है, तो झाड़ू आपको खरीदना है और दीपावली के दिन से झाड़ू का उपयोग कीजिएगा। नमक खरीद के ले आइएगा इस दिन और इसी पानी से, नमक मिले हुए पानी से पोछा लगाइएगा। गणेश जी लक्ष्मी जी की मूर्ति भी धनतेरस के दिन ही खरीदनी चाहिए, खासकर मिट्टी का दिया, खील बतासे जो माँ लक्ष्मी को पसंद होता है। दीपावली के दिन पूजा करना है लेकिन खरीदना है धनतेरस के दिन। आप चाहें तो इस दिन नई गाड़ी, वॉशिंग मशीन, मिक्सचर, फ्रिज, जो भी आपको खरीदना है, फ्रिज, फर्नीचर वगैरह ले सकते हैं, क्योंकि इस दिन बहुत अच्छे मुहूर्त भी होते हैं। हमने शुभ मुहूर्त वैसे दिया है। और धनतेरस के दिन भूल कर भी कुछ चीज़ें हैं जिसे नहीं खरीदना चाहिए, जैसे कि राहु काल में तो आप कुछ भी मत खरीदिए, खासकर अगर आपको नई वाहन लेनी है, गाड़ी लेनी है तो मत खरीदें। और कांच के सामान मत खरीदिएगा, कैंची, चाकू, छुरी, ये सभी चीज़ें मत खरीदिएगा धनतेरस के दिन। अच्छी चीज़ें खरीदें, बरकत होगी। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे।